नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम है नील और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही खास वीडियो। दोस्तों आज इस वीडियो में हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे DU के SOL स्टूडेंट्स की, जो इस समय सेकंड या फ़ोर्थ सेमेस्टर में हैं। तो दोस्तों आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एडमिशन लेते समय अपने ऑप्शनल वाले Subject को गलत सेलेक्ट कर लिया होगा, या फिर आपने सेलेक्ट उस टाइम पे किया होगा लेकिन अब आप चाहते हैं कि काश उन सब्जेक्ट्स को हम अब चेंज कर पाते। तो दोस्तों अगर आप सेकंड या फ़ोर्थ सेमेस्टर में हैं तो बिल्कुल अब आप अपने सब्जेक्ट्स को चेंज कर सकते हैं, ऑप्शनल वाले जो Subject हैं आपके, ठीक है। तो आपको सिंपली उसके लिए क्या करना है वही प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आपको सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर आपको लैपटॉप में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स में यहाँ पे सिंपली सर्च करना है SOL। सर्च करने के बाद SOL का जो वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है S O L dot D U dot A C dot in और यहाँ पे लिखा हुआ है स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग। इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद SOL का जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे राइट हैंड कॉर्नर पे आपको दिखाई देगा कंटिन्यू टू वेबसाइट का ऑप्शन। आप इस पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें से Student डैशबोर्ड पे आपको क्लिक करना है या फिर राइट हैंड कॉर्नर पे जो Student लॉगिन का ऑप्शन है आपको इस पे क्लिक कर देना है। जब आप इस पे क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पे लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा कि आप यहाँ पे अपना SOL का रोल नंबर डालिए, वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे और अपना बार कोड आप डालेंगे, जो कि आपके जब आपने एडमिशन कराया था तो आपको एक रिसिप्ट दिया गया था, ठीक है, उस पर भी आपको लिखा हुआ ये मिल जाएगा। आप उस पर से देख करके यहाँ पे लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद में आपके सामने ये इंटरफेस दिखाई देगा, नोटिस बोर्ड, ठीक है। ये नोटिस बोर्ड आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं my account में जाके नोटिस पे क्लिक करके, ओके। तो अब नोटिस बोर्ड पे यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन आ रहा है हमारे पास में, select optional papers for second semester. तो दोस्तों जो मैंने यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है ये एक सेकंड सेमेस्टर के Student का है। अगर आप फ़ोर्थ सेमेस्टर के Student हैं तो यहाँ पे आपको सेकंड सेमेस्टर की जगह पर आपको फ़ोर्थ सेमेस्टर लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। सिंपली क्लिक करने के बाद में यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखा, दिखाई देगा, जिसमें लिखा होगा already submitted, if you want to change please submit the below form again. तो दोस्तों यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि ये जो फॉर्म है ऑलरेडी आपने पहले सबमिट किया हुआ है, लेकिन अगर आप चाहते हैं अपने सब्जेक्ट्स को चेंज करना तो नीचे दिए गए इस फॉर्म को आप फिर से फिल करिए। तो देख लेते हैं ये फॉर्म में क्या लिखा हुआ है। तो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है हिंदी का, इंग्लिश, तमिल, उर्दू और पंजाबी। दोस्तों यहाँ पे जो ये Student है ये एक आर्ट का Student है, ठीक है। अगर आप कोई दूसरा कोर्स कर रहे हैं, जैसे कि हो सकता है आप बीकॉम कर रहे हो, तो आपका Subject आपके बीकॉम के हिसाब से यहाँ पे दिखाई दे जाएगा, ठीक है। और अगर आप फ़ोर्थ सेमेस्टर के Student हैं तो आपको फ़ोर्थ सेमेस्टर के हिसाब से यहाँ पे आपको ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है।
तो आपको सिंपली क्या करना है, जैसे मान लीजिए ये जो स्टूडेंट है ये चाहता है कि मैं हिंदी सेलेक्ट करूँ, तो यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि जो हिंदी Subject है वो आपने कौन सी क्लास तक पढ़ा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सिंपली सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे ट्वेल्थ सेलेक्ट कर देता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद में इंग्लिश पे भी आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे पूछा जाएगा कि जो Subject है वो आपने कौन सा पढ़ा है। इंग्लिश में जैसे कि बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, ठीक है, इंग्लिश कोर होता है, इंग्लिश इलेक्टिव है, फंक्शनल इंग्लिश है। तो इसमें से जो भी आपने ट्वेल्थ में रेड किया था या टेंथ में, तो आपका उसके हिसाब से अपने हिसाब से आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको Subject का जो परसेंटेज आपका आया था ट्वेल्थ में या टेंथ सेलेक्ट कर रहे हैं तो टेंथ में, ठीक है, उसके हिसाब से आप यहाँ पे डालेंगे, ठीक है, और उसके बाद फॉर्म को सबमिट कर देंगे। मान लीजिए कि आप में से बहुत सारे लोग हो सकता है चाहते हो कि हम तमिल लें, तो आप उसके हिसाब से फॉर्म भरेंगे। हो सकता है आप चाहते हो कि उर्दू आप सीखें, ठीक है, तो उर्दू के हिसाब से आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। और चाहते हैं कि पंजाबी आप सिलेक्ट करें तो पंजाबी, ठीक है। मेरे समझाने का मतलब ये है कि आप जो भी अपने Subject को चेंज करना चाहते हैं आप अपने फॉर्म को उस हिसाब से यहाँ पे फिल कर लेंगे, ठीक है, और देन उसके बाद सबमिट कर देंगे, ठीक है। सबमिट करने के बाद में ये सक्सेसफुल आपका Subject चेंज हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आपको कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी अगर आपको किसी तरह का कोई भी डाउट होता है, कंफ्यूजन होता है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.